Friends, all India quota round two की चॉइस फिलिंग से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। हालांकि ये बातें आपको पता तो जरूर होंगी कहीं ना कहीं से, लेकिन आप इस पे अमल नहीं करते हैं, जिसका खामियाजा आपको लास्ट में उठाना पड़ता है। कौन-कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो इस वीडियो में मैं बात करूंगा। चॉइस फिलिंग से पहले ये पॉइंट्स अगर आप अपने दिमाग में रख के चॉइस फिलिंग करते हैं तो आप कभी भी गलती नहीं करेंगे, ये मान के चलिए। मेरे कंसल्टेशन में भी 112 से ऊपर बच्चे हैं, सभी से मैं यही कहता हूं जो मैं आपसे कहने जा रहा हूं कि ये पॉइंट जरूर अपने दिमाग में रखिएगा चॉइस फिलिंग से पहले। पहली बात सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपको लगता है कि आपका स्कोर एमबीबीएस की गवर्नमेंट सीट्स के लिए नहीं है तो फिर राउंड टू की चॉइस फिलिंग करना बेकार है। और क्योंकि जो समय आप यहाँ पे फाइनल काउंसलिंग तक गंवाएंगे उतने समय आप ड्रॉप कर सकते हैं या फिर कोई अदर स्ट्रीम आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो अननेसेसरली टाइम वेस्ट मत करिए लो स्कोरिंग कैंडिडेट्स के लिए जो काफ़ी लो स्कोर पे हैं। दूसरा, आप ये डिसाइड कर लीजिए कि आपको स्टेट कोटा से काउंसलिंग करनी है या फिर आल इंडिया कोटा से काउंसलिंग करनी है, क्योंकि राउंड टू बहुत ज़्यादा क्रूशियल होने वाला है, चाहे आल इंडिया कोटा को हो या स्टेट कोटा को हो। As per supreme court guideline, round two state quota के बाद अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो फिर आल इंडिया कोटा के किसी भी राउंड में आप नहीं आ सकते हैं। All India quota round two की सीट को अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा किसी भी काउंसलिंग में फर्दर आप एलिजिबल नहीं होंगे। तो कहने का सीधा सीधा मतलब है जो भी आपके साथ हो सकता है वो राउंड टू तक ही हो सकता है। तो यहाँ पर आपकी ये प्रायोरिटी होनी चाहिए कि यहाँ पे आप डिसीजन ले कि हाँ आपको आल इंडिया कोटा की पूरी काउंसलिंग तक जानी है, उसके हिसाब से हमें चॉइस फिलिंग करनी है, या फिर हमें राउंड टू में ही अपनी चॉइसेस क्लोज कर देनी है। और यहाँ पे अगर हमारा सेलेक्टेड इंस्टीट्यूट मिला तो मिला, नहीं तो फिर हम स्टेट कोटा से ही काउंसलिंग के राउंड टू में जाके अपनी सीट ले लेंगे। ये आपको हार्ड एंड फास्ट डिसीजन लेना पड़ेगा, वेदर स्टेट कोटा और आल इंडिया कोटा, कहाँ से आप काउंसलिंग को प्रोसीड करना चाहते हैं और किस लेवल तक जाना चाहते हैं, ये जरूरी है। तीसरा, राउंड टू की काउंसलिंग में अननेसेसरली चॉइस फिलिंग मत करिएगा कि आपको ये लगे कि ठीक है ये कॉलेज नहीं मिला तो इसके नीचे वाला ले लेंगे, इसके नीचे वाला नहीं मिला तो नीचे वाले ले लेंगे। अल्टीमेटली क्या होता है कि आपको ये लगता है कि नहीं ये कॉलेज ठीक नहीं है, हम स्टेट कोटा में चले जाते हैं। बहुत सारे बच्चों के साथ होता है। और यहीं पे आप गलती करते हैं कि आपका ये जो राउंड वन का रूल है वो राउंड टू में नहीं लगता है। राउंड टू में आपको फॉरफिट करना पड़ेगा, आपकी सिक्योरिटी जाएगी। चलिए ठीक है, एक इस तरह का आप डिसीज़न लेते हैं जिसको कि मतलब किसी तरह से वैलिड नहीं किया जा सकता। मीन्स जो कॉलेजेस आपको नहीं चाहिए वो राउंड टू में आप क्यों फिलअप करते हैं छोड़ने के लिए। कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि राउंड टू में हम कॉलेजेस डाल देंगे तो सिक्योर हो जाएगा, अगर हम मॉपअप में जाएंगे तो वो सीट तो आएगी। चलिए मान लेते हैं कि ये आपका जेन्युइन तरीका है कि ठीक है, जो आपने सीट ली राउंड टू में उसको छोड़ दिया, वो मूव कर रही है नेक्स्ट राउंड में, लेकिन इससे आपका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुआ। आपको जो सीट चाहिए वो सीट आनी चाहिए, जो आपको सीट चाहिए वो सीट आनी चाहिए, ये ज़्यादा जरूरी है। तो कहने का सीधा सीधा मतलब यह है कि राउंड टू में अगर आप चॉइस फिलिंग, अगर आप काउंसलिंग को ख़त्म करना चाहते हैं आल इंडिया कोटा की, तो केवल सेलेक्टेड कॉलेज जो चाहिए वही फिलअप करिए, अननेसेसरली मत करिए। अगर राउंड टू के बाद आप प्रोसीड करना चाहते हैं मॉपअप में या फिर स्ट्रे में, तो फिर तब भी आपको बैकग्राउंड में बच्चे करते हैं, बैकग्राउंड में कुछ कॉलेजेस को रख लेते हैं कि ठीक है ये वाली सीट हम छोड़ेंगे तो नेक्स्ट राउंड में हमको मिलेगा। ठीक है, आप ऐसा कर सकते हैं अगर आपको डर लगता है कि आने वाले राउंड में हो सकता है सीटें ना आए। ठीक है, तो कहने का सीधा सीधा मतलब यह है कि मॉपअप में आप तभी जाइए जब आपको लगता है कि अगर आप AIIMS के चक्कर में जा रहे हैं या फिर अदर स्टेट के टॉप जीएमसी के चक्कर में जा रहे हैं, ठीक है, तो ये रिस्क लेके जाइए कि अगर आप मॉपअप तक जाएंगे तो हो सकता है वो कॉलेज की सीट आपको मिले या ना मिले, क्योंकि आपको ये नहीं पता कि आपके ऊपर कितने बच्चे हैं जो आएंगे। हो सकता है AIIMS जोधपुर या फिर AIIMS पटना या फिर AIIMS ऋषिकेश की एक या दो सीटें बची हैं मॉपअप में या स्टे में, फॉर एन एग्जाम्पल, और आपका स्कोर है 615 620, आपको ये नहीं पता कि 625 वाला 630 वाला भी आ सकता है और क्लेम कर सकता है सीटें, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी एक्सपोज नहीं होता है, कोई कहीं से भी आ सकता है। ठीक है, तो बैकग्राउंड प्लान लेके चलिए, वेदर आपको फिर ये मान के चलना पड़ेगा कि मॉपअप में, स्टेट के मॉपअप में कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके स्टेट के टॉप जीएमसी आपको मिल जाए या फिर सेकंड नंबर का जीएमसी मिल जाए, हो सकता है उसकी सीट ही ना आए। अगर आप स्टेट मॉपअप की सोच रहे हैं कि ठीक है आल इंडिया कोटा मॉपअप में नहीं मिला तो स्टेट मॉपअप में हम टॉप जीएमसी ले लेंगे, 640 स्कोर है या 650 स्कोर है हमारा, ऐसा पॉसिबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो जो कुछ करना है वो फिर आपको आल इंडिया कोटा में ही करना है। फिर अगर आप रिस्क लेके चल रहे हैं तो फिर आल इंडिया कोटा में, फिर आप अगर आपको AIIMS नहीं मिला तो फिर आपको जो कॉलेज मिलेगा वो लेके चलना पड़ेगा, वरना अगर आप स्टेट तक मूव करेंगे तो हो सकता है वो भी कॉलेजेस ना आए आपके पास।
तो कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि जो भी करिए राउंड टू में वो सोच समझ के करिए, चॉइसेस को देख के, सोच के, समझ के ही फिलअप करिए। अननेसेसरली चॉइसेस फिलअप करने से कोई फ़ायदा नहीं है, डिसीजन आपको लेना पड़ेगा। राउंड वन राउंड टू के जो भी ज्वाइंट कैंडिडेट्स होंगे, ऑल इंडिया कोटा, स्टेट कोटा, ये सब ब्लॉक हो जाएंगे, कोई नहीं आएगा मॉपअप में या फिर स्ट्रे में, चाहे वो ऑल इंडिया कोटा का हो या स्टेट का हो। तो कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि आप अगर ये मान के चल रहे हैं कि हमको मेक और ब्रेक वाली कंडीशन में जाना है तो फिर आप जा सकते हैं। आप अगर ये प्लान कर रहे हैं कि ठीक है हम मॉपअप में जाते हैं, रिस्क ले लेते हैं, जो भी होगा देखा जाएगा, तो फिर ठीक है आप रिस्क लीजिए, लेकिन बैकग्राउंड प्लान हाथ में रख के ही लीजिए, वैसे मत लीजिए। तो कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि राउंड टू की चॉइस फिलिंग जो सार निकलता है वो यही निकलता है कि तभी करिए जब आपको लगता है कि आपको कॉलेजेस यहाँ से लेने हैं, उन्हीं कॉलेजेस को डालिए, अननेसेसरली मत डालिए। अननेसेसरली चॉइस फिलिंग भी मत करिए, अननेसेसरली टाइम भी मत बर्बाद करिए कि आप स्टे तक पहुंच रहे हैं और आपका स्कोर बहुत कम है और आप ये उस उम्मीद में रख रहे हैं कि स्ट्रीम में बहुत कम स्कोर हो जाएगा, हमको सीट मिल जाएगी। अननेसेसरली टाइम बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं, इससे अच्छा ड्रॉप करके या फिर कोई अदर स्ट्रीम आप चूज़ कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए, तो ये बात ध्यान में रख के ही चॉइस फिलिंग करिए। और अगर आप रिस्क लेते हैं तो रिस्क में आपका फ़ायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है, ये दोनों चीज़ें दिमाग में रख के चलिएगा, क्योंकि इस बार का काउंसलिंग का प्रोसीजर थोड़ा सा चेंज हुआ है। राउंड वन राउंड टू में मैक्सिमम सीटें फिलअप हो सकती हैं, खासकर स्टेट कोटा में। That's all.